असकार मेरे प्यारे छात्रों मैं हूँ online study2eam आज आप देख रहे हैं 13th class का personally 2.4 का चौथा class तो आज हम आप लोगों को whiteboard पे नहीं पढ़ा पाए इसलिए हम इस पे बढ़ा रहे हैं तो देखिए हमारा सवाल है यदि बहुपत x का power 4-6x q-26x square प्लस 138 x-35 के दो सुन्यांक 2-3 हो तो अन्य सुन्यांक ग्याद किजिए यानि दिया है हमारा बहुपत हम नहीं आप लिख दिया ठीक है 4-3 यानि यह प्रकार से हो जाएगा दो प्लस करणी में 3 एक दो सुन्यांक ही हो जाएगा भी होंगे जैसे आप गुड़न खंड किसी भी चीज का प्लिकालते है ना ऐसे होता है आप वह का गुड़न खंड तो देखिए इसके दो घात होता है तो इस प्रकार से दो ही अंस्वर आपका आता है लेगने आपे चार घात है यानि इसका सुन्यांग चार आएगा ठीक है देखिए उसको कैसे हम हल करेंगे वही चीज़ आपको समझना है तो हम यहां पर लिखेंगे माना और दो सुन्यांग बराबर आलफा और बीटा ठीक है ये तो दूसरा तो दे दिया एक और दूसरा तीसरा और चोधा हमने इसको मान लिया ठीक है तो हम इसको इस प्रकार से यह आप लिखेंगे थोड़ा सोपर चलते हैं यह आप लिखेंगे एकस माइनस अलफा और एकस माइनस बीटा यह दो सुन्यांग हो गया हमारा इस प्रकार से अन्सुर आता है आपका गुड़ा घंड का तो फिर दूसरा क्या दिया है आपका यह टू प्लस करड़ी में थिरी टिक है इस इकल टू आपका जो बहुपत है न यह वाला यह वाला जो पहुपत है उसको यहां पर लिख देना है क्योंकि जब को आप जब गुड़ा करेंगा आपस में तो उतना ही अंसर आएगा तो यहां पर लिखते है एकस के पावर फोर माइनस एकस क्यूब माइनस लिखालते हैं तो इसको भी एकस के रूप में करना पड़ेगा तो हम करते हैं एकस माइनस अलफा यह हो गया फिर एकस माइनस बीटा फिर इसको करेंगे हम एकस माइनस टू प्लस करणी में ठीक है एकस माइनस टू माइनस करणी में ठीक है यह हो गया फिर इसको उतार दें यहां पर क्या लिखेंगे एक्स के पावर 4-6 XQ-26 X square प्लस 136-35 ठीक है तो राइटिंग में दिखकत हो रही होगी तावलो समाझ लेजेगा फिर यहां पर मुतारेंगे इसको X-alpha X-beta ठीक है फिर इसको अभी क्या करना है आपको इसको आपस में गुड़ा करना है तो जब आप इसको आपस में गुड़ा करेंगे तो आपका आजाएगा यहां पर एक्स इसक्वाइर माइनस 4-6 प्लस 1 आजाएगा ठीक है गुड़ा करना तो आपको आता ही होगा ऐसे आजाएगा फिर इसके बाद इसको हमें आपके उतार लेंगे तो चलिए टाइम बचाने के ल एक्स के पावर 4-6 x q-26 x square प्लस 138 x माइनस 25 ठीक है और जो यह वाला इधर था गुड़ा में तो इधर आके भाग में हो जाएगा तो एक्स इसक्वाइर माइनस 4x प्लस ठीक है 4x प्लस 1 ठीक है यह इतना नीचे आगया है यहाप फिर आपको क्या करना है इसको आपसमें भाग देना है भाग देना आपको आता ही होगा सिखाया हो पीछे आप लोगों को सवाल में नहीं आता तो सवाल देख लीजिएगा लाश्ट वीडियो दिखेगा सि जब आप इसको भाग देंगे तो यहाँ पर हम पहले लिखेंगे इसको एकस माइनस अलफा और एकस माइनस बीटा ठीक है इसकल टू जब इसको आप भाग देंगे तो आपका हो जाएगा यहाँ पर इसको भाग देने के बाद इतना हो जाएगा फिर अभी आपको क्या करना है इसको गुड़न खंड लिखाना है तो यहाँ पर हम लिखते है एकस माइनस बीटा इसकल टू गुड़न खंड भी आता होगा पर कोई नहीं समझा देता हूँ ठीक है तो आपका यह गुड़न ख 32 ठीक है यह एकस माइनस 35 गुड़न खंड नहीं आता होगा वो भी सिख लिजेगा हमने वीडियो बना रखाए ठीक है इसलिए हम जाता है डिटेल में नहीं समझाएंगे इस आप क्लों का टाइम बचेगा फिर यह आपके हम करेंगे एकस स्क्वाइर माइनस 7 यह प्लस 5 य एकस माइनस 35 फिर अभी हम इसको क्या करते हैं आपके उतारते हैं एकस माइनस अलफा और एकस माइनस बीटा इसकल टू इसको देखिए यापस में जोड़ा लगा करके कोमन लिकाल लेजे तो हो जाएगा आपका एकस कोमन और एकस माइनस 7 यह पर बचाएगा फिर प्लस 5 एकस माइनस 7 ठीड़ है फिर एकस माइनस आलफा और एकस माइनस बीटा इसकल टू आपका होज़ा एकस और प्लस 5 फिर एकस माइनस 7 यह पर तो लिकाल ही कहा था एकस Bree तो देखिए आपे यहां पर हमारा फिर से लिखेंगे में पर x plus 5 और x minus 7 इसके बराबर में यह है ना तो इसके मतलब ऐस मैंने सलता के जगा पर यह है और x minus प्लस फाइब यह वाला ठीक है इसका सुन्यांक क्या क्या हो गया देखें बता देते हैं यह तो सुन्यांक आपका होगा इसको साथ और दूसरा क्या हो रहा है मैंनस पाइस कैसे लगे आपनों को वीडियो अच्छी तरह समाझ गहूंगे चलिए अगला वीडियो देखते हैं